अब नारी शक्ती वंदन अधिनियम मुरी तु समझ में नहीं आया कि ये लेजिसलेशन है या किसी तरह का धार्मिक गरंथ की एक उसका सिर्शक है जत्र नारियस्तु पुजियनते रमंते तत्र देवता पता नहीं देवता रम करते हैं कि नहीं लेकिन हमने इस लोक के बावजूद महिलाओं का मॉलेस्टेशन देखा घरेलू हिंसा देखी हमारे धर्म गरंथों में कोई ब्यवस्ता है और ना आज की समकालीन बाचीत में कोई ब्यवस्ता है और पृधानमंत्रीजी की कसी और करनी में फासला नहीं यह नहीं होगा कि बाबा साथ भीमराव अंबेद कर को माला भी पहनाए और उनकी बात को आत्मसाथ मा करें मेरा सरने में एक प्रिविलेज है नीरज भाई का सरने में एक प्रिविलेज है हमारे सरनेम ने हमें प्रिविलेज दिया है उन सरनेम्स को देखिए जिनके पास ये प्रिविलेज नहीं है मैंने पहले भी सदन में कहा था कि इस देश में शायद देर इस नाथिंग इन नेम बट एवरिटिंग इस देर इन दे सरनेम क्योंकि हम सब के अंदर एक ठाकूर है जो न्यालेव में बैठा हुआ है विश्विद्यालियों में बैठा हुआ है संसत की धालीज को वो चेक करता है ये मसला येस और नो का नहीं है मानियव सभापती जी ये मसला हमारे देश की तारीख से जुरा हुआ है ये मसला इस बात से जुरा हुआ है जो प्रधान मंत्री जी ने अभी बीते दिनों सेंट्रल हॉल में कहा था क्यानवस बड़ा होगा आकृती बड़ी होगी बड़ा क्यानवस है लेकिन आकृती छोटी गड़ी जा रही है और ये इतिहास स्मरन करेगा ये मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ अब नारी शक्ती वंदन अधिनियम मुरी तु समझ में नहीं आया कि ये लेजिसलेशन है या किसी तरह का धार्मी गरंत की एक उसका सिर्शक है क्योंकि बच्पन से पढ़ता आया इस देश में जब आपकी सरकार बीजेपी की सरकार नहीं थी जत्र नारियस्तु पुजियनते रमंते तत्र देवता पतानी देवता रम करते हैं की नहीं लेकिन हमने इस लोग के बावजूद महलाओं का मॉलस्टेशन देखा घरे लुहिंसा देखी सबसे ज़्यादा रेप परिवार न हैं पत्रकार भी इस दर्शक दिरगा में इनके मा इनको भी ये कहना चाहता हूं कि हमारे कुछ सरोकार है इस देश में ऐसा नहीं चल सकता कि एक तरफ ये श्लोक पढ़ा जाए और दूसरी तरफ हम उस जुबान को छोड़ दे जो संबिधान से आती है मैडम संबिधान राइट्स की बात करता है अधिकार की हमारी वकैबलरी को क्या होता जा रहा है अधिकार दया कि श्रेनी में नहीं आएगा लेकिन पूरा का पूरा जो टेक्स्चर देखता हूं वो दया कि श्रेनी में बात होती है अधिकारों की बात कभी दया से नहीं होगी मानिए डेप्टी चेर्मन मैम चेर्परसन मैम स्वारी अब हम क्या कर रहे हैं इस बिल के माधियम से 84 और 47 के अंदर वन थर्ड कर रहे है क्या यह अन्याय नहीं है existing seats में नहीं जो 33 परसंट आ रहा है उसके अंदर जिसका आकड़ा अभी के हिसाब से 136 seat बैठता है उसमें SC, ST और OBC की वेवस्ता हो क्योंकि देखिए मैं आपके माधियम से कहूं हर महिला के को बहुत मुश्किल से आगे पढ़ना पड़ता है यह आप भी जांकिए और खास करके पिछडे वर्गों की महलाएं अनसची जाती जन जाती की महलाएं उनका डेप्रिवेशन और वल्नेरिबिलिटी बाकियों से ज़्यादा होती है हैंड होल्डिंग करने के लिए कोई नहीं होता है हैंड होल्डिंग करने के लिए कोई नहीं होता है अगर आप पहुँची तो बिना हैंड होल्डिंग के लेकिन उन पिछडी जाती की महलाओं का क्या जिनके हैंड होल्डिंग के लिए ना हमारे धर्म ग्रंथों में कोई वेवस्ता है और ना आज की समकाली बाचीत में कोई वेवस्ता है रिटौरिकली हम कुछ भी कह दें मेरा सिर्प आपके माध्यम से कहना होगा कि हमारी पार्टी आज मैं समर्न कर रहा हूं हमारे राष्ट्रिय अध्यक्ष लालु प्रसाद यादव जी भगवतिया देवी कई लोग जानते होंगे पत्थर तोरने वाली महिला थी पत्थर तोरने वाली हमना सहबो गाली भाईया हमना सहबो गाली वहां से गया से निकल करके वो संसत तक पोची क्या उसके बाद संबेदन शुन्य है मैं तो आग्रह करूंगा तमाम साथियों को आप किसी भी दल में हो आज एक बार उससे बाहर निकल करके सोचिए यह इतिहासिक च्छन सचमुच इतिहासिक होगा अगर हमने आज इतिहास को ब्यापक कैनवस पर देखा जो प्रधान मंत्री जी कहते हैं और प्रधान मंत्री जी की कत्री और करनी में फासला नहीं होना चाहिए और यह फासला इसलिए नहीं होना चाहिए कि बड़े दूर फासले पे लोग अगर आपके माध्यम से मेरी बात पहुँच रही हो तो आज मैं अगरह करूँगा तमाम साथियों से चिंता न करिए डली ए विप की डली ए विप समाज की ववस्था पे भाड़ी होना चाहिए इसलिए मैंने कहा समर्थन विरोध नहीं आज भी मौका है इसको सेलेक्ट कमिटी में भेज करके S.C.A.S.T. और O.B.C.S. को O.B.C.S. को इंकॉर्पोरेट किया जाए नहीं आज आज आप हम नहीं करेंगे हम एतिहासी गुनहगार होंगे मैं यकीन के साथ कहता हूँ बाहर लोग वाच कर रहे हैं कहेंगे कि तुमने क्या किया यह यह विवस्था ऐसे नहीं बदली जाती है तो मैं आपसे आग्रह करूंगा आपके माध्यम से कि अपने दाइरों से अलग हो करके आप जब O.B.C.S. की बात करते हैं तो यह रेटारिक से आगे बढ़ना चाहिए हमारी चिंताओं में आना चाहिए यह नहीं होगा कि बाबा साथ भीमराओं अमबेदकर को माला भी पहनाए और उनकी बात को आत्मसाथ मा करें यह जो फरक हमारे इसमें आ रहा है इसे कई तरह के विरोधाभास का जन्म हो रहा है माड़म चेर परसन मैं आपको कहूँ कि कोटा भी दिन कोटा की जब हम बात करते है तो उसमें एक तर्म आता है जो एक अमेरिकन सिविल राइट एक्टिविस ने 89 में दिया इंटर्सेक्शनालिटी अब ये इंटर्सेक्शनालिटी को चुके मैं हिंदी में बोल रहा हूँ आज मैंने सुभा इसका अनुवाद बहुत धूंडा उसके अनुवाद में एक अनुवाद आया प्रतिच्शेदर इंटर्सेक्शनालिटी का मतलब होता है हम हर लेयर की अजनसीज और उसके अंदर की क्या विधाये हैं उसके आधार पर अपना चड़ितर अफ़र्मेटिव एक्शन प्रोग्राम को ये देखना होगा जो खास करके वंचित समाज की महला आया है मैं उनके बारे में कहूँ आपको एक बार अपना नजरिया साफ करना होगा अगर चश्मा लगाती है सरकार धूब का चश्मा नहीं अगर सचमुच का चश्मा लगाती है तो उसके पावर बदलिए उसको साफ करिए और ये तै करिए कि आज जब हम यहां से उठें तो एक कमिटमेंट दें OBC वर्फ को और ये मैं बार-बार दूरा रहा हूँ कि 33% को existing में मत incorporate कीजिए इच शुड बी separate नई विवस्था में नया 33% विदाउट टाचिंग ये करिएगा तो करंतिकारी कदम होगा अकसर हम लोग अपने privileges को नहीं दिखते हैं मेरा सरनेम एक प्रिविलेज है नीरज भाई का सरनेम एक प्रिविलेज है हमारे सरनेम ने हमें प्रिविलेज दिया है उन सरनेम को देखिए जिनके पास ये प्रिविलेज नहीं है I say, I say मैं बहुत अच्छा किया मैं ये कहना चाह रहा हूँ मैं चेर परसन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि प्रिविलेज का जो ब्याकरण है वो खत्मी नहीं हो रहा है मैंने पहले भी सदन में कहा था कि इस देश में शायद देर इस नाथिंग इन नेम बट एवरिटिंग इस देर इन दर सर नेम उनके संगर्श उनका जीवन कठिन लगातार होता जाता है और एक एतिहासिक तथ्य बताओं 31 में बिगम शेहनवाज और सरोजनी नाइडू ने संविधान बनने से बहुत पुर्व इक्वल रिप्रिजेंटेशन की बात की थे हम कहे कोट के पढ़े हैं 33 पर मेरे तो समझ में नहीं आ रहा है कि 33 के साथ क्या रिश्टा है हमारा यह 50 क्यों नहीं हो सकता यह 55 क्यों नहीं हो सकता आपका पूरा का पूरा वर्ग चरीतर बदल जाएगा आप नहीं चाहते हैं कि भगवतिया देवी यहाँ है हमेशा एक खास सरनेम मैं तो बार बार कह रहा हूँ कि जो अलग अलग दलों में भी है अगर वो पहुँचे हैं यहां तक अपने संघर्ष से तो उनको आज यह आवश्यक्ता है उनको यह भरोसा दिला आ जाए कि ऐसी कोई चीज आगे नहीं होगी सब के लिए खुलेगा आपकी यह जो नई पार्लेमेंट है हमारी यह रंगी जादा होगी इंद्र धन उसमें कई रंग होते हैं हम यह कौन सा बिला रहे हैं जिसमें ब्लैक और वाइट के बाद शेड्स ऑफ ग्रे भी नहीं है अगर हमारा अउदेश depending of democracy है तो कदम उस दिशा में बढ़ाने होंगे मैंने पहले भी कहा था कि 2010 में हमारा representation देखिए उसमें हमने SC, ST, OBCs and minorities की बात की थी और हम इसलिए नहीं कर रहे हैं हम चाहते हैं कि वर्ग चरीतर बदले संसद सचोच में पृतनियोधित्य की संस्था बने जिसमें सब के आकार हूँ सब की शकले हूँ ये नहो कि एक प्रभुत्व वर्ग का उस पर हमेशा उस पर चाप रहे अब वे तो कि अभी जातीगत जर्गना कल शाम के बाद मैं चेर परसन मैं चेर परसन अब मैं आपका एटेंशन चाहता हूँ कल शाम के बाद इस देश में लोग सब हमें बिल पास हुआ उससे ज़्यादा इस बात की चर्चा हो रही है OBC के साथ नाइंसाफी हुई इस बात की चर्चा हो रही है कि जातीगत जर्गना पर क्यों ब्लॉक किया जा रहा और मैं यह कह रहा हूँ हमारे CM वितेश जी और तेजस्वी जी डेप्टी CM उन्हेंने जातीगत सर्वेक्षन कराया 28 अगस्त को मेरे पास दोनों एफिडेविट है पहले एफिडेविट कोन लेखे गए सरकार तुशार में तक हरे होते हैं यह कहते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट केनोट टू एनी अक्टिविटी लाइक सेंसस और अक्टिविटी अकिन टू सेंसस लेकिन शाम तक जब आप रोर होता है दूसरी अफिडेविट आती है कहती है गलती से वो परेग्राफ लग गया था सरकारें ऐसी गलतीयां नहीं करती है यह मानस करवाता है यह प्रेजिडिस माइन करवाता है मैडम चेर परसन बस बस ज़्यादा नहीं लूँगा मैंने कई संसोधन दिये हैं मैडम चेर परसन मैंने कई संसोधन दिये हैं उन संसोधनों पर भी सरकार विचार करें हाथ जोड़के कहता हूँ आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा खिरदाय विशाल रखना चाहिए छोटे मन से आफी के बड़े नेता कह गयते छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता कैनवास पे बड़ी लकिर खीचिये और मैं आखरी में एक बात कहके खतम करूंगा कि गले मिलकर गला दबाने की कोशिश नहूं मैं हम चैर परसन एक मिनट एक कविता लेके आया था उसके पहले गले मिलकर गला ना दबाईए और ये कविता परके खतम करूंगा और जैहिंद बोल दूंगा ये ओम प्रकाश बालमी की जी का है इसमें जो प्रतीक है वो किसी जाती भी शेश के लिए नहीं है क्योंकि हम सब के अंदर एक ठाकुर है जो न्यालेव में बैठा हुआ है संसत की दालीच को वो चेक करता है तो कविता कुछ यूँ है चूला मिट्टी का मिट्टी तालाब की तालाब ठाकुर का भूक रोटी की रोटी बाजरे की बाजार खेत का खेत ठाकुर का बैल ठाकुर का हल ठाकुर का हलकी मूठ पर हतेली अपनी फसल ठाकुर की कुवा ठाकुर का पानी ठाकुर का खेत खलिहन ठाकुर के गली मुहले ठाकुर के फिर अपना क्या गाउं देश सहर और मैं फिर से क्लारिफाई करता हूँ वो ठाकुर मैं भी हूँ वो ठाकुर संसद में है, वो ठाकुर विश्विद्यालियों में है, वो ठाकुर विधाईका को कंट्रोल करता है, इस ठाकुर को मारो, जो हमारे अंदर है, जैहिन मैं, जैहिन साथ ही, अगर आपको The Newsweek का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यू ही अंबिट करवादी पत्रकारिता करते रहें, तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें, आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे, इस QR को स्कैन करें, और Newsweek Foundation के खाते में अपनी दान की राशी भेजें, QR कोड के अलावा आप UPI की जरिये भी मदद कर सकते हैं, आप हमारी UPI ID Newsweek at the rate Yes Bank पर भी मदद भेज सकते हैं, इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं, खाते का नाम है Newsweek Foundation, अकाउंट नमबर है 0235-887-0000-640, IFSE कोड है YesB-000-235, बैंक का नाम Yes Bank है औ सकते हैं, डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्राजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें, टाइप करें डोनेशन, स्पेस अपका नाम और हमें 859579-4224 पर वाट्सेप करें